हेलो गाइज अस्सलाम वालेकुम उमीद है आप सब खेरियत से होंगे गाइज आज का टॉपिक बहुत इंट्रेस्टिंग है आज मैं बनाने वाली हूँ डियाइवाई प्रीबर्थ लोशन गाइज प्रीबर्थ लोशन के बारे में आपको परता ही है तो इसके लिए हम सबस अच्छा माना जाते है इस बॉडियोड को और यह 20 रूपे में मिला है मुझे साइमल यह वाला डाबर गुलाबरी इसके बारे में आप सब को परता ही है इसके बेनेफिट के बारे में भी आप सब को परता ही होगा तो गाइज यहाँ पे सबसे खास चीज जो है वह है यह अब सबने देखा ही होगा चंदन के लगड़ी जाइस मैं यहाँ पे पाउडर यूज बिल्खुल नहीं करूंगी मैं प्यार डियाएवाई बनने वाली हूँ इसलिए यहाँ पे पाउडर नहीं बाल्कि असली चंदन का यूज करूंगी मैं पाउडर हम यूज़ कर सकते हैं लेकिन असली चंदन का बेनिफिट कुछ और ही किसम का होता है आप देखा होगा अगर पाउडर यूज़ करते होंगे तो एक बार असली चंदन भी यूज़ करके देख सकते हैं कि फर्क कितना आता है दोनुमें असले चंदन बहुत अच्छा रिजल्ट देता है आपको हर DIY में आप पाउडर यूज़ कर सकते हैं पर्चेस कर सकते हैं पाउडर ऑनलाइन लेकिन मैं प्रिफेर करूँगी अगर आपके पास असली चंदन है तो बहुत ही अच्छा आप उसे यूज़ किया किजिए आपके फेस के लिए बहुत अच्छा रिजल्ट देता है चंदन मैंने बिल्कुल भी मेकप नहीं किया हुआ है अब देख सकते हैं मेरे फेस पर मैंने एक आई लाइनर तक नहीं लगाया है और मेरे फेस ऐसे ही गलो करता है हमेशा क्योंकि मैं डियाइवाई बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ मैं हर चीज़ खुद से बनाती हूँ मैं आज आपको बताऊंगी प्री बात लोशन कैसे बनाता है तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो कि सबसे पहले हम यहां पर चंदन रफ करने करें यह पत्थर का तोसक्त क्या बोलता है हम यह चौका बोलता है आप जो बोलते होंगे हैं कि आपको पता होगा यह क्या चीज़ हैं और हमती हों करें हैं तो इसमें हम रब करेंगे चन्डइन को हूं कि और हम यहां पर नॉर्मली पानी ही नहीं लेंगे यहां पर हम डाबर गुलॉब résसे लेंगे इसने के लिए मैं पूरे प्रोसेसर में एक बार भी नॉर्मली पानी नहीं लूँगी अगर मुझे पानी का जरूर दिर पड़ा तो मैं डाबर गुलावरी ही यूज़ करूंगी तो यहां पर मैं एक तीस्पून से थोड़ा साधा गुलावरी ले रही हूँ अब मैं इसी में पूरा चंदन रफ करके पेस्ट बनाओंगी चंदन का अब अच्छे से सर्कूलर मुशन में ऐसे रफ करते जाना है आपको जब तक यह पेस्ट नहीं बन जाता देख सकते हैं बिल्कुल ऐसे पेस्ट करता है रफ करते करते हैं यह मैंने बहुत ही थिक पेस् करेंगे उतना थिक होते जाता है अगर आप कोई पेस्ट को पतला बनाना है तो आप थोड़ा और पानी का यूज़ कर सकते हैं अगर थिक बनाना है तो और ज्यादा रफ करेंगे और थिक बनता है हुआ है इस बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है सैंडल लूट का असली सैंडल लूट का खुश्बू का बाती कुछ और है अब यह वाला चंदन आप किसी भी मंदिर वाले मार्केट में पर्चेस कर सकते हैं अब मैं इसे इसमें लूंगी सब कि देख सकता है काई विल्कुल एक टीस्पून जितना मैंने यहां पर चंदन का पेस्ट लिया अब मैं इसमें हमारा ओलिवाइड करूंगी मैंने यहां पर जैक ओली वाइल लिया है आप कोई भी और ब्रेंट का अलीवाइल ले सकते हैं आप मैं यहां पर तू टीजफूनद जितना ओलिवयल डालूंगी आप अपने बॉडि यह हिसाब से बड़ा या कमा सकते हैं इसको घैटा सकते हैं जितना जिटना क्वांटिटी का होगा उतना सब चीज का क्वांटिटी भी रहेंगा उतना उतना सब चीज का quantity भी ऐसे बढ़ेगा यह वाला चीज हिसाब से आपको अपने लिए बनाना है यह लोशन अब यहाँ पर गुलाबरी लूँगी क्योंकि मुझे यहाँ पर एक्ष्टा पाने ज़रुरत है एक तुस्पून जदना लिया है मैंने यहाँ पर अब पाड़ी है हमारा सबसे इंपोर्टेन स्टेप जो की है हल्दी हल्दी गाइस बहुत सारा ऐसे गलती करते हैं बहुत सारे लोग जो किचिन का हल्दी ले लेता है बिलकुल नहीं लेना है हमें DIY में डी आई वाई जो बिलीफ करते हैं डी आई वाई पे वो अपने घर पे कस्तूरी हल्दी तो रखते ही होंगे यह मैंने कस्तूरी हल्दी लिया है यह अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप मार्केट से पर्चेस कर सकते हैं मैंने यह ऑनलाइन ओर किया था कि कि चन वारे कालर मिला हुए उसका कोई बेनिफिट्स नहीं होता है और कस्तूरी हल्दी वह वह बिलकुल वीर्फी होता है विलकुल भी ओर दो इस यह ओन्यों होता है अब हम इसमें अच्छे से घोल के आप इसको चाहे तो एक महिना पुरा स्टोर कर सकते हैं एक ट्राइब कंटेनर में मैं अपने हाथ पे यूज़ करके आपको बताऊंगे दिखें गाइस मैं अपने हाथ पे यूज़ करके आपको बता रही हूं किस तरह से आपको अपलाई करना है आपको इसे बिल्कुल सर्कूलर मोशन में अपलाई करना है पूरे बोड़ी पे आप चाहे तो इसे फेस पे भी अपलाई कर सकते हैं लेकिन लेकिन फेस पे अप्लाई करने के बाद आप उस दिन फेश वाश नहीं कर पाएंगे तो अगर आपको फेश वाश करना है तो आप उस दिन फेस पे अप्लाई मत करेंगे लेकिन बॉडी पे आप अप्लाई कर सकते है और उसके बाद आप साबुन भी लगा सकते है इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ग्लो आपको दोनों में ही बहुत ही अच्छा मिलेगा, मैं इसे हर रोज लगाती हूँ, नहाने के 20 मिनिट पहले, आपको ऐसे ही बिल्कुल मसाज करके 20 मिनिट तक रख देना है अपने बॉड़ी में ये लोशन, उसके बाद आप नहाने जा सकते हैं, ये अगर आप हर रोज करेंगे, तो आपको बहुत ही जल्द इसका रिजल्ट भी देखने को मिलेगा, बहुत जल्द आप फर्क देख पाएंगे, अपने कंप्लेक्शन में, देख सकते हैं, कितना ग्लो कर रहा मेरा हाथ, आप अच्छे से फर्क देख सकते हैं, मेरे ये वाले हाथ में अपलाई किया था, और दूसरे हाथ में अपलाई नहीं किया है, आप अच्छे से फर्क देख सकते हैं, मेरे दोनों हाथों पे, कितनी शाइनिंग हो रही है, मेरे स्कीन पे, देखिए गाइस, इस साथ पे मेरे अपलाई नहीं किया है, आप अच्छे से डिफरेंस देख सकते हैं, इसे ही आपको नहाने के बीस मिनिट पहले इससे अपलाई करना है, और बीस मिनिट बाद नहाना है, उसके बाद ज्यादा नहीं आप दो हफते में ही अपने स्किन में होते वे फर्क को देख पाएंगे, बिल्कुल फेस जैसा ग्लो करने लगेगा आपका स्किन, इससे प्र बाद लोशन कहते हैं, so कितनी सॉफट है, सॉफट फील हो रहा है, आप इसे यूज़ करके देख सकते है, तो यह मैं रख दूंगी, करके लिए, so guys देखा आपने कितनी अच्छी तरह से वार्प करता है, यह DIY प्रीबाद लोशन, मैं इसे रोज यूज करती हूँ, मैं प्रिफर करूँ कि आप भी रोज यूज कीजिए, या फिर अगर आपके पास उतना टाइम नहीं है, तो आप हफते पे तीन बार जरूर यूज कीजिए, फर्क आपके सामने है, देखें, ये मेरे स्किन टून के साथ, मतलब मेरे फेस के साथ, बिल्कुल मैच हो रहा, ये हाथ का कलर, और दूसरे हाथ पे मैंने नहीं लगाया, ये भी आप देख लीजिए, थोड़ा डल लग रहा, मेरा हाथ, स्किन से, सो गाइस, बहुत अच्छे रिजल देता है, आप कुछी दिनों में रिजल देख पाएंगे, और मैं बिल तो गाइस, मैं आपको वही DIY बताऊंगी, जो वर्क करता है बहुत अच्छे से, और लाइफ दिखाऊंगी कि कैसे वर्क करता है, तो आप भी हर रोज इसे यूस कीजिए, और इतने ही glowing skin आपका भी हो जाएगा, तो गाइस, आज के लिए बस इतने ही, नेक्स्ट वीडियो मैं आपके लिए कुछ नया DIY लाऊंगी, क्योंकि यह मेरा पहला YouTube चैनल है, मुझे उतना experience नहीं है, तो अगर मुझे से कुछ गल्ती हुआँगा, तो I'm so sorry, और आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया वीडियो देखने के लिए बस इतना ही शुक्रिया वीडियो देखने क